हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। बच्चों, स्वागत है आप सभी का फिर से मेरे YouTube channel Jareda online classes में। बच्चों, आज हम सभी सॉल्व करेंगे हमारे subject maths week 21 class fourth की WORKSHEET. बच्चों, सब टॉपिक है फ्रैक्शन फर्स्ट। तो बच्चों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी जल्दी से जाइए, रेड बटन दबाइए और सभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। बच्चों, फर्स्ट क्वेश्चन है shade the portion of the following shapes as asked. तो देखिए बच्चों, यहाँ पे आपको बोला गया है वन पार्ट आपको शेडेड करना है टू टू में से। तो बच्चों, टू पार्ट हमने इक्वल इसके यहाँ पे डिवाइड करके वन पार्ट को हमने क्या करा, शेड करा, ठीक है, इस तरह से। नेक्स्ट है बच्चों, फोर का वन पार्ट आपको शेड करना है, तो इसके फोर पार्ट इक्वली हमने ये करा और वन हो गया ये पार्ट, ठीक है, ये इक्वल वन पार्ट हो गया। नेक्स्ट है बच्चों, वन पार्ट हमें कलर्ड करना है टू पार्ट में से। तो बच्चों ये टू पार्ट है इसके और इसमें से वन पार्ट हमने ये कवर कलर्ड करके कर दिया। नेक्स्ट है बच्चों, फोर पार्ट में से आपको थ्री पार्ट कलर्ड करने हैं, तो ये फोर पार्ट हमने करा, इसमें से वन टू एंड थ्री, इस तरह से आपको ये करने हैं, ठीक है। नेक्स्ट है बच्चों, match the given shaded part with the given fraction. अब देखिए बच्चों, ये कितने पार्ट हैं, टू, कलर्ड है वन, तो वन बाय टू। नेक्स्ट है बच्चों, one two three four, four part है, कलर्ड है वन, तो ये कितना हो जाएगा, वन बाय फोर। नेक्स्ट है बच्चों, one two three four, coloured है थ्री, तो ये हो जाएंगे थ्री बाय फोर। नेक्स्ट है बच्चों, ये फोर पार्ट है और फोर पार्ट ही ये कलर्ड है, ठीक है, तो ये हो जाएंगे फोर बाय फोर। इस तरह से बच्चों आपको इन्हें सॉल्व करना होगा, ठीक है। नेक्स्ट है बच्चों, how much will each person get if one has to divide the following things as instructed, complete the table given below. अब बच्चों देखिए, आपको थिंग्स दी गई है, आपको इन्हें हाफ और वन फोर्थ में डिवाइड करना है। तो बच्चों ट्वेल्व फ्लावर्स है, इन्हें हम सिक्स पार्ट हाफ में डिवाइड करेंगे, तो divided by two, each will get six flowers. Okay, next है बच्चों, ट्वेल्व फ्लावर्स को हम वन बाय फोर्थ में डिवाइड करेंगे तो each will get three flowers. Next है बच्चों, थर्टी टू टॉफ़ीज़। बच्चों अगर इसे हम हाफ में डिवाइड करेंगे तो each will get sixteen sixteen toffees. और बच्चों इसे अगर हम वन बाय फोर में डिवाइड करेंगे तो each will get eight toffees.
नेक्स्ट है बच्चों ट्वेंटी चॉकलेट्स, अगर इसे हम हाफ में डिवाइड करेंगे तो ten chocolates each will get. और बच्चों अगर इसे वन बाय फोर्थ में हम डिवाइड करते हैं each will get five chocolates. Next बच्चों सिक्सटीन कलर, बच्चों अगर इसे हम हाफ में डिवाइड करते हैं each will get six, sorry eight colours. और बच्चों इसे अगर हम सिक्सटीन को वन बाय फोर में डिवाइड करते हैं तो each will get four colours. ठीक है, इस तरह से आप हाफ में और वन फोर्थ में डिवाइड करेंगे। नेक्स्ट है बच्चों which of the following shape can be divided into four equal parts. तो बच्चों फोर इक्वल पार्ट्स में हम इस शेप को डिवाइड कर सकते हैं, वन टू थ्री एंड फोर। तो option B is the correct answer. बच्चों नेक्स्ट है given below is a quarter of the picture, complete it, how many more such quarter will draw to complete it. बच्चों यहाँ पे देखिए आपको एक पिक्चर का क्वार्टर दिया गया है, यानी कि एक पार्ट आपको दिया गया है ये। अब इस पिक्चर को कंप्लीट करने के लिए आपको कितने क्वार्टर्स और चाहिए, तो बच्चों इसको कंप्लीट करने के लिए one two and three part और चाहिए। ठीक है, तो यहाँ अपना आंसर लिखेंगे थ्री। नेक्स्ट है बच्चों life skill how to shop. The action और activity of going to the shop and buying things is called shopping, which is a common life skill for everyone to learn. Cost price, selling price, profit and loss are the general terms which are related to shopping. तो बच्चों शॉपिंग क्या होता है, बाजार जाना, सामान लाना, ठीक है, प्रॉफिट होना, लॉस होना, ये सब हमारी क्या कहलाती है, shopping. When cost price is lower than selling price, profit occurs, and when cost price is higher than selling price, loss occurs. Rohit mother gives him thousand rupees and send him to a nearby grocery shop to buy grocery. The rate list of the following, uh, of the grocery shop is given below. Complete the table given below. अब देखिए बच्चों, राइस फोर्टी रुपीज़ पर केजी था, वन के जी वो राइस लेकर आया, तो उसने पे कितने की, forty rupees. Refined oil one zero seven पर लीटर, टू लीटर वो लेकर आया, तो ये हुआ टू हंड्रेड एंड फोर्टीन। शुगर बच्चों थर्टी एट पर के जी, तो टू एंड हाफ के जी वो लेकर आया नाइन्टी फाइव रुपीज़ की। फ्लोर लेकर आया थर्टी फाइव पर के जी, फाइव के जी लेकर आया, तो पे कितने के, one seventy five. Tea granules one sixty four पर के जी, हाफ के जी लेकर आया एट्टी टू रुपीज़ की। राजमा है बच्चों fifty two rupees पर के जी, one kilogram and half gram लेकर आया एटी वन का। Mixed pulses eighty three पर किलोग्राम, थ्री के जी लेकर आया, तो ये है टू फोर्टी नाइन की। टोटल बच्चों कितने रुपए उसने पे करे, nine hundred and thirty six.
सॉल्व द फॉलोइंग. बच्चों अभी क्वेश्चन हमें सॉल्व करने हैं। A man bought 10 kg apple for rupees 670 and sold them for rupees 810. Then tell whether he is in profit or loss. तो बच्चों देखिए 670 का लेकर आया और 810 में उसने बेचा, तो उसको प्रॉफिट होगा, ठीक है, उसे प्रॉफिट कितने का होगा, 64 रुपीज़ का। बच्चों इस क्वेश्चन से रिलेटेड एक क्वेश्चन और है हमारा यहाँ पे, जो मैं यहाँ लिख रही हूँ। Total amount spent by Rohit. बच्चों रोहित ने टोटल कितना पैसा खर्च किया, तो बच्चों उसने टोटल रुपीज़ 936 खर्च करे, ठीक है। Total amount left with Rohit. बच्चों रोहित के पास अब कितने रुपए बचे, तो बच्चों थाउजेंड रुपीज़ उसकी मदर ने उसको दिया था, 936 उसने खर्च करे, अब उसके पास बचे रुपीज़ 64। नेक्स्ट है बच्चों एक क्वेश्चन यहाँ पे हमारा देखिए, a shopkeeper bought many vegetables. एक बच्चों सब्जी वाला बहुत सारी सब्जी लेकर आया, ठीक है, for rupees 1690 and sold them for rupees 1450 में उसने बेच दी। Tell whether he is in profit और लॉस। आपको बताना है कि वो प्रॉफिट में है या लॉस में है। तो देखिए बच्चों 1690 का लेकर आया, 1450 में बेच दिया, तो ऑब्वियसली बच्चों उसे 240 रुपीज़ का लॉस हुआ, ठीक है। तो इस तरह से आप सभी को अपनी WORKSHEET सॉल्व करना है। आई होप बच्चों सभी को अच्छे से समझ में आया होगा। बच्चों अगर सभी को वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक बटन दबा करके सभी वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और नीचे दिए कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट ज़रूर करके बताएं कि आप सभी को मेरा वीडियो कैसा लगा। अब बच्चों जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से जाइए रेड बटन दबाइए और सभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। आप सभी बच्चों का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।